अस्सलाम नाज़रीन तो आज हम बनाने जा रहे हैं farmhousepizza अपने एयर फ्रायर में, जिसके लिए हमें चाहिए chilli flakes, oregano, capsicum, corn, diced onion, mushroom, pizza topping, Amul cheese spread and mozzarella cheese. तो अपना farmhousepizza बनाने के लिए हम सबसे पहले अपने बेस को लेंगे और इसके ऊपर मैंने असली घी स्प्रेड करा है। आप चाहें तो अमूल बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। असली घी की जो फ्रेगरेंस है वो बहुत अच्छी आती है, बहुत अच्छा अरोमा ये पिज़्ज़ा को देता है, इसलिए मैंने देसी घी यूज़ करा है यहाँ पे। मगर ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो अमूल बटर का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर कोई भी बटर का यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास ईज़िली अवेलेबल हो। उसके बाद मैं अपने पिज़्ज़ा पर पिज़्ज़ा टॉपिंग स्प्रेड करूँगी। यहाँ पे मैंने वीबा का लिया है, आप चाहें तो कोई भी ले सकते हैं, जो भी आपकी लोकेशन पे ईज़िली अवेलेबल हो या फिर जो भी आपको ज़्यादा पसंद हो। मुझे वीबा ज़्यादा पसंद है इसलिए मैं वीबा ही ज़्यादा यूज़ करती हूँ। तो नाज़रीन, आप देख पा रहे हैं हमारा पिज़्ज़ा अभी से कितना अच्छा लग रहा है और हमारी प्लेट्स के कलर से भी मैच कर रहा है। नाज़रीन, आई होप कि आपको हमारी चने की दाल के हलवे की भी रेसिपी पसंद आई होगी और आपने ट्राई करा होगा। नाज़रीन, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर नेक्स्ट हम इसके ऊपर अपने वेजीज डालेंगे। सबसे पहले मैंने कॉर्न ली है तो मैं इसके ऊपर कॉर्न डालूंगी सबसे पहले। तो पिज़्ज़ा बनाने का सबसे बड़ा बेनिफिट यही होता है कि आप उसके अंदर कितने भी वेजिटेबल्स डाल सकते हैं, जो आप सेपरेट नहीं खा सकते वो आप अपने पिज़्ज़ा में डाल के उसको एक अच्छा टेस्ट दे सकते हैं, जिससे आपके बच्चों को भी पसंद आएगा और उनके अंदर सारी न्यूट्रिशनल वैल्यू जाएंगी। कॉर्न के बाद हम इसके अंदर अपना दूसरा वेजिटेबल लेंगे, डाइस्ड अनियन, और वो इसके ऊपर डालेंगे। तो मैंने अपनी अनियंस इसके ऊपर डाल दिए। अनियंस के बाद हम अपने मशरूम्स लेंगे जो हमने कट करके ऑलरेडी रखे हुए थे और इसके ऊपर इसकी टॉपिंग करेंगे। आप चाहे तो मशरूम को किसी भी शेप में काट कट कर सकते हैं। मैंने इनको ऐसे ही कट करा है स्लाइस स्लाइस वाइज। मशरूम के बाद नाज़रीन हम इसके अंदर कैप्सिकम ऐड करेंगे। वेजिटेबल्स आपका ऑप्शनल है, आप कोई भी सीजनल वेजिटेबल ले सकते हैं। अगर आपको इनमें से कोई वेजिटेबल नहीं पसंद तो आप उनको स्किप भी कर सकते हैं। तो नाज़रीन, आप देख पा रहे हैं कि कैप्सिकम का ग्रीन कलर हमारे पिज़्ज़ा को कितना अच्छा लुक दे रहा है। फिर इसके ऊपर हम ऊपर से मोज़रेला चीज़ स्प्रेड करेंगे।
तो नाज़रीन, मैंने इसके ऊपर अपनी मोज़रेला चीज़ को स्प्रिंकल कर दिया है। मैं थोड़ी ज़्यादा मोज़रेला चीज़ लूँगी। उसके अंदर मैंने अमूल चीज़ स्प्रेड नहीं लगाया है। अगर आपको डबल चीज़ पिज़्ज़ा चाहिए तो आप पिज़्ज़ा टॉपिंग के बाद में ही अपनी अमूल चीज़ स्प्रेड इसके ऊपर लगा सकते हैं। उसके बाद में आप इसके ऊपर वेजिटेबल्स डालना स्टार्ट करिएगा। तो नाज़रीन, आप देख रहे हैं हमारा पिज़्ज़ा कितना अच्छा लग रहा है। अब हम इसकी एक स्लाइस लेंगे। मेरा एयर फ्रायर का जो साइज़ था वो छोटा था, इसलिए मैंने एक एक स्लाइस करके इसके अंदर इसको बेक करा है। अब मैंने इसको, ये मेरा पिज़्ज़ा जो था ये मेरा टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के अंदर एयर फ्रायर में बहुत ही अच्छी तरह से बन गया था। ये प्री हीटेड था तो मैंने इसको फिफ्टीन मिनट्स के लिए सेट कर दिया था और फिफ्टीन मिनट्स के बाद आप देख पा रहे हैं कि हमारा पिज़्ज़ा एकदम बन के तैयार है और ये कितना अच्छा लग रहा है, कितना टेस्टी लग रहा है देखने में ही। तो नाजरीन, हमारा पिज़्ज़ा बन के तैयार है, farmhousepizza. ऊपर से हम इसके ऊपर स्प्रिंकल करेंगे अपनी chilli red red chilli flakes and oregano. And now नाजरीन, it's ready to eat. So Nazreen, if you like this recipe then please don't forget to like and subscribe our channel Yummy Food Hub and keep motivating us so that we will bring you more amazing recipes on the channel. So please stay tuned. Thank you for watching.